भैया जी, दत्तात्रेय जी ने वैस्या को गुरु बनाकर क्या सीखा, थोड़ी सी बात, थोड़ी सी शब्दों में चर्चा करते हैं। उन्होंने सीखा है, एक वैस्या थी, उसने आज ही अपना वैश्यावृत्ति का काम स्टार्ट किया था। पहला दिन था, बड़ी सुंदर थी, सज धज करके खड़ी हो गई दरवाजे पर, ग्राहकों का इंतजार करने लगी। सुबह से शाम हो गई पर कोई भी ग्राहक नहीं आया। तब उस वैस्या ने अपने घर पे एक, घर के बाहर एक घंटा, मंदिर में जो घंटा होता है ना, उस घंटे को लटका दिया और लिख दिया कि जो ज्यादा घंटा बजाएगा हम समझेंगे कि वो हमारा मोटा ग्राहक है। उसने बड़ा सा घंटा बांध दिया। अब सुबह से शाम हो गई, शाम से रात हो गई, पर उस वैस्या के घर कोई नहीं आया। सुबह चार बजे दत्तात्रेय जी वहां से निकले गंगा स्नान करके। वो गंगा नहा के वापस आए तो उन्होंने देखा कि अरे यहाँ तो घंटा बंधा है, लगता है कोई मंदिर है। वैश्या के घर को दत्तात्रेय जी ने मंदिर समझ लिया। भाई संत तो सबको मंदिर के रूप में ही देखता है ना, पवित्र होती उसकी दृष्टि। दत्तात्रेय जी को लगा घंटा बंधा है तो मंदिर होगा। अब दत्तात्रेय जी ने घंटे बजाने शुरू किए और ton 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 इतने घंटे बजाए, वैस्या गिन नहीं पाई। उसको लगा मोटा ग्राहक आ रहा है, खूब पैसा लेके आएगा, इसने खूब घंटे बजाए हैं। अब वो इंतजार और सज गई और इंतजार। सवेरे चार बजे से सुबह प्रातः काल अब छह बज गए, सात बज गए, आठ बज गए। वो बार बार अंदर आती, बार बार बाहर जाती, अब आया अब आया, कोई नहीं आया। तब उस वैस्या के हृदय में वैराग्य हो गया। अरे राम राम, जितना इंतजार हमने दुनिया वालों का किया, इतना इंतजार भगवान का करते तो भगवान मिल जाते। उस दिन से उस वैश्या के वैश्या के हृदय में वैराग्य उत्पन्न हो गया और उस दिन से उसने वैश्यावृत्ति छोड़ी और भगवान के सुमरन में लग गई। दत्तात्रेय जी ने कहा अब तुम्हें हम गुरु बनाएंगे और दुनिया को बताएंगे कि जैसे तुमने कहा कि संसार में जितना मन लगाया इतना ईश्वर में लगाते तो कब का कल्याण हो जाता। यही तो आपको समझाने आया हूं कि जितना समय हमने दुनिया में खपाया है, जितना समय हमने दुनिया को दिया है, इससे आधा भी भगवान को दिया होता तो नैया पार हो जाती। पर हमने दुनिया को समय दिया है। दत्तात्रेय जी ने उस वैस्या को अपना गुरु बना लिया। हम भी गुरु बना सकते हैं, अर्थात हम किसी को भी गुरु बनाकर सीख सकते हैं। शिक्षा गुरु हजारों हो सकते हैं, दीक्षा गुरु तो एक ही होता। जहां से मंत्र लो वो एक गुरु, दीक्षा शिक्षा गुरु हो सकते हैं।